इस पृत्वी पर पृत्वी की सबसे महान तक्नीक मानवतंत्र है जो लोग कभी यूजर मैनुवल नहीं पड़ते वो अपने शरीर और मन से दुखी है ठीक है अगला सवाल जो मैं पूछने जा रहा हूँ अगला से इसमें काफी समय है उज़ा और संसाधन लगते हैं लेकिन देखिए वो भी संदेश को आगे ही बढ़ाते हैं अध्यात्मिक होने का एक बड़ा पहलू मेरे खयाल से प्रेम मैं होना है कुद्टे बड़े अध्यात्मिक होते हैं क्या आप यही कह रहे हैं कुद्टे बहुत प्यार करते हैं मुझे उस तीस हजार किलोमीटर की बाइक राइट के बारे में पूछना है तीस हजार किलोमीटर मजाक नहीं है शायद ये योगियों जैसी पीट के लिए एक अच्छा विग्याबन होगा अगर आप मुझे धाई करोड अर्थ बडीज दिला दें मैं आपको राइट पे ले जाओगा बस मुझे लगता है ये मेरे जीवन के सबसे आकरशक पलू में से एक बन चुका है प्रकृती के बीटो बीट आप से बात करना तो आप जानते हैं मैंने पिछली बार आप से इस तरह 2018 में बाग की थी मुझे लगता है जैसे उस समय मैं बच्चा था मुझे लगता है अब मैं बच्चे से थोड़ा बड़ा हो गया लेकिन उस रात मेरा मतलब है उस बातचीत का मुझ पर इतना गहरा सर हुआ क्योंकि आपने जिस तरह से मेरे सवालों के जवाब दिये जैसे जवाब आपने दिये मुझे वो जवाब दिये जिनकी ठीक उसी समय मुझे जरूरत थी और उस रात मुझे वास्तव में आपका एक सपना आया था इस बार में आपको एक अडल्ट मान कर चलूँगा खुशू, खुशू की आपके बगल में बैटकर आपसे बात कर रहा हूँ फर्क नहीं बरताब कैसे बरताब करते हैं मेरे साथ यही होता है चाहे लोग 70 साल के हों मैं उनसे बच्चों की तरह बरताब करता हूँ और वो धीरे-धीरे मेरे साथ वैसे ही बन जाते हैं सारी बात यही है समय के साथ लोग पपड़ीदार हो जाते हैं जीवन के साथ बस यही बात है कि आप समय के साथ पपड़ीदार और जंग खाय हुए न हो जाएं नहीं मैं मानता हूँ मैं अब भी आपसे एक बच्चे की तरह बरताव करूँगा ठीक है खुश और खुश किस्मत हूँ कि मुझसे बच्चे जैसा बरताव किया जा रहा है सद्गुरु मेरा दिल तूट जाता है कि यहां मैं आपके साथ इतना खुबसूरत शन जी रहा हूँ और हमारी दुनिया भी एक युद्ध के बीचो बीच है दुनिया नहीं सिर्फ दो देश दो देश लेकिन अगर वो हो भी जाए तो कम से कम उसे सीमित रखना चाहिए हर किसी को उसमें कूद नहीं पढ़ना चाहिए आपके खयाल से उन चंद लोगों के दिमाग में क्या चलता होगा मतलब जो लोग निरना लेते हैं आप जानते बूचते युद्ध में क्यो जाएंगे इसके कारण सिर्फ आर्थिक नहीं हो सकते मुझे लगता है इसमें एहम यानी इगो का मामला भी हो सकता है देखे ये बहुत बेकार फैसले हैं लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि हम सभी की जड़ें पहचान की हमारी मजबूत भावना में गड़ी हुई है और हम चाहते हैं कि हमारी पहचान किसी और के पहचान पर हावी हो तो राष्ट्रवाद एक बहुत मजबूत पहचान है इस पहचान को सोच समझ कर बनाया जाता है और इस हद तक उसे बढ़ावा दिया जाता है कि आप अपने देश के लिए अपना जीवन नियुचार करने के लिए तैयार होते हैं इसे हमेशा एक महान गुण माना जाता है अगर मैं अपने देश के लिए अपना जीवन देने के लिए तैयार हूँ तो उसके लिए आपका जीवन लेने के लिए भी तैयार हूँ वो एक उद्रती प्रक्रिया है चाहे वो देश हो, नसल, धर्म, जाती, वर्ग या यहां तके आपकी अपनी इंडिविजुआलिटी अगर आप गयर जरूरी पहचान रखते हैं तो आप अनावशक टक्रार और संगर्श में पढ़ेंगे सद्गुरू लेकिन क्या पहचान, इगो के लिए दूसरा शब नहीं है? जैसे मैं हाल ही में, इगो के इस कॉंसेप्ट के बारे में काफी सोचता रहता हूँ आप जितना जादा सोचते हैं देखिए जब आप कहते हैं कि ये इगो का एक कॉंसेप्ट है, इसका मतलब इसे आपने गढ़ा है आपने उसे क्यों गढ़ा है? ठीक है, सही है अगला सवाल, दूसरे तरह का विचार है जो इस दुनिया में मुझे काफी आकरशत करता है और एक तरह से अभी भी इस समय के बारे में खटा मीठा सा एसास देता है जिसमें हम रहते हैं ये है जैन Z के बारे में, मतलब जैनरेशन Z जिसका मतलब है वे बच्चे जो उनने सु सत्ताना है आप किस सदी की बात कर रहे है मेरे खयाल से वो cultural terms है जो दिये गए है ठीक है लेकिन Z शब्द का इस्तेमाल मत कीजिए इसका मतलब आप आखरी पीड़ी हैं, वो मत बनिया ठीक है हम आपको Zen A बुलाएंगे मेरे खयाल से अगले को Zen Alpha कहा जाएगा बस हम शुरुआत में वापिस जाते हैं ओ अच्छा, ये अक्षर गोल गोल घूम रहे है सर, तो मैं एक बार जब आप अक्षर सीख लेते हैं तो आपको शब्दों में जाना चाहिए जब आप शब्द जान लें तो आपको वाक्यों में जाना चाहिए जब आप वाक के जान जाएं तो आपको साहिते में जाना चाहिए अक्षनों को दोराते मुत रहें मैं काफी सारे जेन जी और कुछ जेन आलफा के साथ काम करता हूँ मैं उनके बारे में इस बात पर उन्हें एक अलग नाम खोजने के लिए कही है जेन जेड खतरनाग है इसका मतलब है कि आप आखरी पीड़ी हैं ऐसा मुद कही है मुझे लगता है कि एक बढ़िया नाम है शायद युवा के रूप में हमारे दिमाग में लेकिन जो भी हो सर तो एक चीज जो मैं उनके बारे में गौर करता हूँ वो ये है कि वो बहुत ही बुद्धिमान है उससे ज़ादा बुद्धिमान जो मेरी पीड़ी उस उम्रों में थी सतरा उननिस और आप कुछ तेरा चौदा साल के बच्चों से बात कीजिए वे इस जैन जी पीड़ी से भी जादा हुश्यार है तो मैं उन्हें खुश किसमत और थोड़े शाफित की तरह देखता हूँ शाफित इसलिए क्योंकि हम वाइरस के समय में रह रहे हैं हम इस खटना के समय जीवत हैं जिसके बारे में हमने बात की जैसे युद्ध और पिर हम पर्यावरन शती या एकलोजिकल डामेज के समय में भी रह रहे हैं जैन जी और जैन आलफा के बारे में अच्छी चीज ये है कि वे पर्यावरन को लेकर जादा जागरुक हैं वे जादा बुद्धिमान हैं वे कहीं जादा स्मार्ट हैं वे जानते हैं कि तक्नीक, डिजाइन, सोशल मीडिया को बहतर तरीके से कैसे इस्तमाल करें लेकिन मैं बहुत उत्सुक हूँ, इस दुनिया में उनकी जिंदेगी के बारे में सोचता हूँ फिर किस तरह की दुनिया की तरफ जा रहे हैं देखिए, हर पीड़ी का ये सोचना है कि वो खास है बहुत बुरी बात है दुर्भाग ऐसे हर पीड़ी को लगता है कि वो खास है हम साट के दशक से आए हैं, साट के दशक के लोग सोचते हैं कि वो वाकिए खास लोग है और वो एक आपदा बन गए है उस दिशा में मत जाईए क्योंकि ये चीज ये सोचना कि ये पीड़ी जादा बुद्धिमान है, वो पीड़ी जादा जागरुख है ऐसा नहीं है क्योंकि ऐसा करने से आप अपनी व्यक्तिकत जिम्मेदारी से पल्ला जाड़ रहे हैं इसका क्या मतलब है? देखिए आपको स्मार्ट होना होगा मेरी पीड़ी स्मार्ट है, इसका क्या मतलब है? आप स्मार्ट है या बुद्धु यही सवाल माइने रखता है न? इसन्ट इट? आप जागरुख है या नहीं क्या यही? अरे नहीं हमारी पीड़ी जादा जागरुख है, ऐसी कोई चीज नहीं होती यह एक पूरी लोग हजारों अलग-अलग तरीके खोज लेते हैं कि इनसान होने की मूलभूत जिम्मेदारी को कैसे किसी और चीज पर, किसी और इनसान पर डाल दिया जाए आप बता रहे हैं कि Zen Z अपने फोन को मुझसे बहतर हैंडल कर सकते हैं और यह सच हो क्योंकि वो इसी के साथ जन्मे हैं मैं किसी भी Zen Z से ज़ादा बहतर पेड़ पर चड़ सकता हूँ शायद अभी भी मैं उनसे बहतर कर सकता हूँ मैं अधिकान Zen Z से बहतर मोटर साइकल चला सकता हूँ तो क्या हो गया? मैं कहता हूँ हमारे समय में हमारे पास जो भी उपलब था हम उसमें अच्छे हो गए उससे हम ज़्यादा स्मार्ट नहीं बन जाते फिर भी वे किस दुनिया की तरफ जा रहे हैं जैसे आपके खयाल से अगले 10-20 सालों में हमारे लिए क्या है देखे अगर वो सिर्फ अपने फोन स्क्रीन या कम्प्यूटर स्क्रीन को ही देख रहे हैं तो एक दिन दीवार में जाकर टकराएंगे आपको उपर देखने की जरूरत है कि आसपास जीवन किधर जा रहा है ये बहुत सब्रूरी है आप तक्नीक और स्क्रीन स्पेस को गलती से वास्तविक्ता समझ रहे हैं नहीं ये तक्नीक एक बहुत बढ़िया उपकरन है अगर आप उसे जागरूपता में इस्तिमाल करें तो अगर आप अचेतन हैं और उसे लेकर मजबूर हो जाएं आजकल अमेरिका में टेक्नोलोजी डी अडिक्शन सेंटर बनाए गए हैं ठीक है? ड्रग डी अडिक्शन की तरह टेक्नोलोजी डी अडिक्शन लोग टेक्नोलोजी को लेकर पागल हो रहे हैं टेक्नोलोजी मेरे लिए बहुत फाइदे मंद रही है हम उससे 100 गुना जादा काम कर रहे हैं जितना हम शायद 15-20 साल पहले कर रहे थे सिर्फ टेक्नोलोजी के कारण मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया चीज है लेकिन कोई है जो उससे दुखी है मनश अपने ही दिमाग से दुखी है अगर उनके पास दिमाग नहीं होता तो वो शांती से रहते क्योंकि उनके पास दिमाग है तो वो कह रहे हैं तनाओ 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 क्योंकि आप नहीं जानते कि इस उच्चितम तक्नीक को कैसे संभाले जो यहां है इस धर्ती पर धर्ती पर सबसे महान तक्नीक मानव तंत्र है जो लोग नहीं जानते कि उसे संभलना कैसे है जिन लोगों ने कभी यूजर मैनुवल नहीं पड़ा वो अपने शरीर और अपने मन से दुखी है मेरे पास इसके बारे में दो सवाल है यस सर पहला है कि आप इस सारे Metaverse Revolution के बारे में जानते हैं जो हो रहा है और दूसरा वो revolution नहीं है मैंने Metaverse के बारे में सुना है मैं जानता हूँ Metaverse हाँ ये virtual reality जैसा है यही सवाल उससे जुड़ा है वो दूसरा सवा है किसी तक्नीक के खिलाफ नहीं हूँ मैं उसके पक्ष में हूँ सिर्फ अगर आप जानते हैं कि उसे होश में कैसे संभालना है देखिए अभी क्या ये Metaverse नहीं है वही सवाल था जैसे आप जानते हैं मैं आशा करता हूँ कि भविश्य की तक्नीके हमें प्रकृती से दूर ना कर दें क्योंकि हमें खूबसूरत सब्यता में रह रहे हैं क्योंकि आप VR चश्मे पहने होंगे और आप दुनिया को बिल्कुल देखेंगे ही नहीं देखिए अभी फिलाल अगर आप इस पर परियाब ध्यान दें यह सुपर मैटावर्स है मेरा विश्वास कीजिए लोगों ने कभी ध्यान नहीं दिया है मैं जंगलों में रहा हूँ कई हफते सिर्फ अकेले बिताएं है यहां जो हो रहा है वो सरल नहीं है आज भी जब मैं मिट्टी की बात करता हूँ तो हर कोई कहता है सद्गुरू आप परियावरन विद कैसे बन गए कहां से मेरे ख्याल से खुद को एकोलोजिस्ट, एन्वायर्मेंटलिस्ट या जो भी ऐसा कुछ कहना बहुत बद्दा है मैं वैग्यानिक शब्दवली की रूप में नहीं कह रहा हूँ आमतर पर लोग खुद को बिलाते हैं क्यूंकि आप एकोलोजी का एक हिस्सा हैं आप परियावरन का एक हिस्सा हैं आपने एक कैसे मान लिया कि आप उसे अलग हैं उपर हैं और आप कुछ ठीक करने जा रहे हैं आप उसका एक हिस्सा हैं आप सिर्फ उसका एक नतीजा हैं है ना मिट्टी में जो हो रहा है और आप जो हैं वो सिर्फ एक प्रतिबिम्भ है वहाँ जो हो रहा है ये उसका एक नतीजा है तो हम इस दूरी को सच मान लेते हैं खासकर अगर आप हर समय ये VR चश्मे पहन कर घूमेंगे आप कभी आसपास की जीवन को नहीं देख पाएंगे ना अपने आसपास की जीवन का अनुभव कर पाएंगे आपको बस एक तरह का साइकेडेलिक अनुभव हो रहा है असलिए और उन्हें लगा कि ये बहतर है क्योंकि उन्हें ऐसी दुनिया दिख रही थी जो थी ही नहीं और उन्हें से कई मारे गए बाकी बीमार हो गए तो वो केमिकल के साथ मेटावर्स कर रहे थे आप तक्नीक के साथ मेटावर्स कर रहे हैं होगा बस ये कि आपका दिमाग विकृत हो जाएगा, क्योंकि मन उसका एक प्रतिबिम्भ है जो आपके सामने आता है, अगर आप सुरिष्टी की एकता और सम्रस्ता के सामने जादा से जादा होते हैं, तो आपका मन ऐसा ही हो जाएगा. अगर आप इन सबी विकृतियों के सामने जादा से जादा आते हैं, चाहे वो रचना के मामले में कितना भी बढ़िया हो, ये मनुरंजन है, इसका मतलब है कि आप इसे एक दो घंटे करें, वो एक अलग चीज है, लेकिन अगर आपको लगता है कि वो एक नई दुनिया है, ल देखे आप नकली दुनिया में एक रियल एस्टेट खरीदते हैं, फॉल्स एस्टेट, ये कोई रियल एस्टेट नहीं है, खासकर प्राजक्ता के साथ आपकी उस बातचीत के बाद जो मैंने सुनी, जिसमें आप एक तरह से निकट भविश्य से सच के अंश निकाल रहे थ मुझे लगता है कि एक महत्वपून मुद्दा है, लेकिन लोग नाओ के छेदों पर ध्यान के इंद्रित नहीं करते, वे बस नाओ को और बड़ा बनाने की कोशिश करते रहते हैं, और आप जानते हैं, हम दुनिया के अरब पतियों की बात करते हैं, जैसे एलन मास, ये सा को इन सच्चायों का पता होना चाहिए, आप उन्हें Z के जगा C बुला सकते हैं, ज्यादा करीब अक्षर C होगा, जैन कन्फ्यूस्ट, ये कहना बहुत लोग पूरी चीज नहीं होगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, ये बहुत जरूरी है कि आप खुद पर लेबल पहले ही लोग आप पर कितने सारे लेबल लगा रहे हैं, आप भरती हैं, आप भूरे हैं, आप सफेध हैं, आप ये धर्म हैं, वो धर्म, वो जाती, ये वर्ग, तमाम बेकार लेबल वो आप पर लगा रहे हैं, खुद पर एक और लेबल मत लगाईए, क्योंकि हर लेबल क आप क्यों नहीं यहां सिर्फ एक जीवित प्राणी की तरह रहते हैं? सांस लेना और जीना, जितना हो सके उंचे इस तर पर स्पंदित होना, आप जीवन के साथ इतना ही कर सकते हैं, बाकी सब आपकी कल्पना हैं, अपनी कल्पना को वास्तविक्ता मानने की गलती मत कीजे, यह बहुत महत्वपूर्ण है, अगर आप मनोवज्ञानिक हकिकत को अस है मानव मन लेकिन आप हर समय उससे दुखी है और अगर मैं कहूं कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कल पैदा हुए हैं या सौ साल पहले पैदा हुए हैं अगर आप अपने मन से दुखी हैं तो आप जैन सी हैं हम आम तोर पर लोगों को मिट्टी बचाओ अभ्यान का हिस्सा बनने के लिए कैसे प्रिरित करें प्राजक्ता के साथ आपकी बातचीत के बाद मुझे उसका महत्व समझ आ गया है लेकिन मेरा सवाल शाहद ये एक पुंजीवादी सवाल है लेकिन हम असल में कैसे लोगों का ध्यान के इंद्रित करके उन्हें बता सकते हैं सुनो धर्ती पर ये गलत है देखे पहली चीज ये कि युवापीड़ी को ये समझना चाहिए कि खाना जमीन से आता है आपका शरीर जो आप लेकर चलते हैं जो आपके लिए बड़ा महत्वोन है ये जमीन से आता है ये जमी क्योंकि ये जमीन में मौझूद हुमस का नतीजा है तो ये पता करने के लिए थोड़ा समय निकालिए कि आप जहां भी हैं वहां कितना हुमस बाकी है आप शहर में रहते हैं सब कुछ पक्का है ठीक है पक्की जमीन और जुती हुई जमीन धर्ती परापदा है ये बहुत मिट्टी हर समय एक रिसाइकल है वहां उसमें मृत जीवन जाता है और जीवन बाहर आता है मिट्टी के बारे में सबसे चमतकारी चीज ये है मिट्टी का चमतकार ही ये है पूरे ब्रम्हांड में ऐसी कोई जगा नहीं है जहां आप मृत्ती को बहुत सकते हैं और उसमें जीवन कांकुरण होता है, जीवन फूटता है, यहां कोई मृत चीज दफना कर देखे और देखे कि कुछी दिनों में उसके आसपास कितना जीवन खटित होता है, मुझे बताइए पूरे ब्रह्मान में मुझे एक जगा दिखाईए जहां यह हो सकता है, तो फिलहाल जिस तर जब आप मरेंगे उसकी बुकिंग अभी कर सकते हैं, जब आप मरेंगे जब भी मरें, वो आपके शरीर को ले जाकर अंतरिक्ष में छोड़ देंगे, क्योंकि वहां कोई आक्सिजन नहीं है और कोई माइक्रोबियल या सुख्ण जीवन नहीं है, तो आपका शरीर बस वैसे का वैसे ही रहेगा, लाखों, सालों तक आपका शरीर अंतरिक्ष में तैर सकता है, शायद आप किसी अंतरिक्षियान की सवारी कर सकें, मैं कह रहा हूँ, आपके पास ये जो शरीर है, वो मूल रूप से मिट्टी है, आगर आप कुछ भी इको फ्रेंडली नहीं करते, तो कम से कम जब आप मरें तो उसे वापस जमीन में डाल दें, जहां का वो है, हेलो, ये सबसे सरल चीज़ है जो आप कर सकते हैं, लेकिन लक्सा आपकी दादी-मा का है, आप वहाँ जाकर फूल रख सकते हैं, एक मिर्ट शरीर को संरक्षित करने का क्या मतलब है, उसे वापस जाना चाहिए, क्योंकि हमारा कोई मतलब नहीं है, ये कर्द है जो हमने लिया है, हमें इसे वापस डाल देना चाहिए, जब हमारा काम हो जाए है न, तो इस तरह की चीजें हम जीवन घटित होने के बारे में अज्यानता की वज़ा से करते हैं, जीवन, आप जानते हैं, अगर आप कार्बन शब बोलें तो हर कोई सोचता है, वो बहुत बुरा है, कुछ जहरीला है, क्योंकि सोशल मीडिया में कार्बन को लेक जीवन है न, ये पूरी दुनिया, जीवन, जीवन के लिए मूलभूत समगरी कार्बन पर आधारित है, और अभी जिसे आप जीवन कहते हैं, वो एक स्तर पर एक पूरा कार्बन चक्र है, अगर कोई कड़ी है जो कुछ बना रही है, मान लिजे मोटरसाइकल में चेन है, आ आधनिक मोटरसाइकलों में ये हमें जादा परेशान नहीं करती, वरना जब मैं मोटरसाइकल चलाता था, तो हर 500-600 किलोमीटर पर आपको अपनी चेन चेक करनी पड़ती थी, क्योंकि वो ढीली हो जाती थी, अगर आप उसे वैसे चलाएंगे तो वो उतर जाती थी, आपक करते हैं, फिर भी आपको रख रखाव करना पड़ता है, लेकिन जब आप सिंगल ट्रिप पर होते हैं, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती, तो एक चेन कोई भी चेन हो, एक चक्र है, उसी तरह, कोई भी चेन उतनी ही मजबूत है, जितना इसका कोई भी एक ल जीवन चलता है, लेकिन धर्ती पर खेती की मिट्टी जो चेन में एक बहुत बड़ा लिंक है, बहुत कमजोर हो गई है, अगर वो टूट गई, तो जीवन अच्छा नहीं होगा, आप अपना खाना स्विगी, पिगी, जिससे भी आपसंद करते हैं, और कर सकते हैं, लेकिन किसी ने किसी को उसे पकाना होगा, ठीक है, कोई भोजन को पका रहा है, डिलिवरी तंत्र वो आपको डिलिवरी नहीं करेगा, कोई भोजन पका रहा है, कोई भोजन उगा रहा है, डिलिवरी टेकनोलोजी आप पर हो सकती है, डिलिवरी को स्त्रोथ समझने की गलती मत कीज आप भोजन किसी फूड आप के कारण नहीं खा रहे हैं। ये रेगिस्तान बनने के कागार पर है। जब सरस्वती नदी उपर भेती थी तो ये सब वन थे। जैसे ही वो सूख गई और कुछ चीजें बदली और लोग समझ नहीं पाए कि क्या हो रहा है। ये सब कठोर रेगिस्तानों में बदल गए। ये ही होने वाला है। ऐसा नहीं है कि कोई कल सुबह आपके पडोस में रेट के टीले होंगे। बात वो नहीं है क्योंकि फिर आपको लगेगा कि ये बहुत रोमैंटिक है। आप वहाँ जाकर एक गाना गाएंगे किसी फिल्मी गाने की तरह। खाद्य पदार्तों की उपश धीरे-धीरे कम हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि एक दिन अचानक से भोजन नहीं होगा। ये धीरे-धीरे घटता है। आज भी आप सभी युवाओं के लिए जो सम्रिद्ध हैं, जिनके पास खानी के लिए तरह-तरह के भोजन हैं। मैं चाहता हूँ कि आप समझें, हर दिन, आज भी… 820 मिलियन पीपल गो तो बैड विदाट फूद। अज़र बैड विदाट फूद। नेरली वन अन हाफ बिलियन तो बिलियन पीपल बीड विदाट फूद। 82 करोड लोग भूखे पेट सोते हैं। उमीद है कि 2032 तक करीब डेड़ अरब से दो अरब लोग भूखे पेट सोएंगे। ऐसे उमीद है कि 2045 तक करीब 3 से 3.5 अरब लोग भूखे पेट सोएंगे। क्या आप यही करना चाहते हैं। और आपको क्यूं लगता है कि यह आप नहीं होंगे। क्या गरेंटी है कि यह आप नहीं होंगे। और वे कहते रहते हैं कि कैसे इतिहास इतना गहरा है कि यह जानने का भी कोई तरीका नहीं है कि 10,000 साल या 20,000 साल पहले क्या हुआ था। तो मैं हमीशा सोचता हूँ कि शायद कि शायद ऐसी सभ्यताएं थी जिन्होंने वास्तव में पर्यावरण की दृष्टी से कुछ गलत फैसले किये थे और प्रक्रती माने उसका बदला लिया क्या आपको लगता है कि एक और चक्र है ठीक वैसा ही? देखे ऐसा हुआ है उस तरपर नहीं जैसा भी हो रहा है क्योंकि अब ये दुनिया भर में है माया सभ्यता इसले ढह गई क्योंकि उन्होंने अत्याधिक खेती की मैसरपोटामिया तो नदियों के बीच दुनिया के सबसे महान सभ्यताओं में से एक वो जरूरत से जादा खेती करने के कारण ढह गई एक सभ्यता के रूप में रोम सबसे जादा खेती करने के कारण नश्ठ हो गया क्योंकि उन दिनों रेलवे या जहास जैसी विशाल परिवहन प्रनालिया या ऐसी चीज़े नहीं थी जब वे भोजन नहीं हुगा पाते थे वो शहर धस्त हो जाता था आप मुंबई में कोई भोजन नहीं हुआ रहें ठीक है लेकिन आप दुनिया भर से भोजन मंगा सकते हैं पर आपको क्या लगता है ये कितने दिनों तक काम करेगा जरूरत का भोजन आपके पास ना होगे तो ये कितने दिनों तक काम करेगा जब उस तरोत के पास कमी आएगी तो वो आपको भोजन देना बंद कर देंगे कई जगाओं पर ऐसा हो भी रहा है अगला सवाल जो मैं पूछने जा रहा हूँ वो थोड़ा अशिष्ट लग सकता है और मैं माफी मांगता हूँ मैं भी रूड़ हो जाओंगा, no problem वो चलता है, आप रूड़ हो सकते हैं लेकिन और मैं यह आपसे इस नजरिय से पूछ रहा हूँ की मैंने हाल ही में गरुड पुरान नाम की किताब पढ़ी है जो मृत्यू के बारे में बात करती है ओ, आप सोच रहे हैं कि मुझे क्या सजा मिलनी चाहिए है ना नई, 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 मैं इसने मुझे अपनी मृत्यू के बारे में सोचने के लिए उकसाया और वो सब कुछ जो मैं अपनी मृत्यू से पहले करना चाहता हूँ तो ये सारे अभ्यान जो आप शुरू कर रहे हैं चाहे वो मिट्टी बचा हो, चाहे कावेरी कॉलिंग हो क्या आप इसे इस नजर्य से कर रहे हैं कि आप अगले 20-30 सालों में एक असर पैदा करना चाहते हैं क्योंकि आप कुछ बहुत मुश्किल चीज़े कर रहे हैं जैसे 30,000 किलोमीटर की बाइक राई ये किसी के भी शरीर के लिए बहुत कटोर है इसने मुझे ये सोचने के लिए मजबूर किया कि पहले तो सद्गुरू ये दो तर्फा सावाँ मुझे बहुत खेद है अगर ये आशिष्ट लग रहा है लेकिन मैं जानने के लिए उत्सुक हूँ क्या आप कभी अपने काल में अपने शन के बारे में सोचते हैं और दूसरा, आप कैसे मेरे, मेरे अपने समय के बारे में मैं उस बारे में पूरी तरह सुल्चा हूँ पूरी तरह से मुझे जीवन में ऐसी कोई चिंता नहीं है क्या आप कभी उसके बारे में सोचते हैं? नहीं, क्योंकि मैं उस पल में फैसला करूँगा मैं ये नहीं सोच रहा हूँ, मेरे साथ ऐसा होगा आपको किस चीज़ का इंतजार है? हाँ? क्यों? आप पूछ रहे हैं कि मैं मरा क्यों नहीं हूँ? आपने अब तक उसे चुना क्यों नहीं है? वाव! देखे, अभी पानी बहरा है मेरे आसपास के लोग अब भी जानने और बढ़ने के लिए प्यासे हैं अगर वो मेरे सामने थोड़ी बोरियत दिखाएं तो मैं चला जाओंगा उन्हें ये पता होना चाहिए हाँ, एक हजार लोग मेरे लिए जो मेरे सामने बैठते हैं अगर वो बोरियत दिखाते हैं सोचते हैं कि वो क्या बात कर रहे हैं तो मैं चला जाओंगा फिर से ये थोड़ा शिष्ट सवाल होने वाला है और मैं माफी चाहता हूँ हर किसी से मैं देख रहा हूँ कि आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं मैं आश्रम गया हूँ मैं कोईमबटूर आया हूँ मैंने सारा काम देखा है जो चल रहा है मैंने हर किसी की उर्जा देखी है और वहाँ धेर सारी अच्छी नियत है खासकर जब पर्यावरन की बात आती है धेर सारी अच्छी नियत नहीं, सिर्फ अच्छी नियत और राजनीती की दुनिया के लोग, मीडिया की दुनिया के लोग, मैं ये भी कहूंगा कि देश का पूरा वाम पंथ हमेशा आपको नीचा दिखाने की कोशिश करता रहता है। वो आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि मैं असल मैं ये अपने नजर ये से पूछ रहा हूँ, अगर मैं कुछ सीख सकूँ। ठीक है, वही चीज़े कह रहे हैं, लेकिन वो कहीं पहूंच नहीं पाए हैं, क्योंकि उनके पास कुछ ठोस नहीं है। किसी चीज़ में कोई दमी नहीं है, जो उन्होंने कहा है, तो ये दुर्भागे पूण है, कि वो उस थिती में हैं। लेकिन मैं देखता हूँ कि हर डेली मिस्टिक कोट आता है, आप जानते हैं डेली कोट? वो सब लोग बस इंतजार करते रहते हैं। मैं खुश हूँ, मैंने जेलों में काम किया है, भारत और अमेरिका दोनों में, मैंने दुर्दान तब राधियों के साथ काम किया है, जो हत्या, बलादकार, सबसे बुरी चीज़ों के लिए जो आदनी कर सकता है, वहां आते हैं। और मैंने उनके जीवन में महत्वपून बदलाव देखा है, सिर्फ दो दिन या पांच दिन वो मेरे संपर्क में रहते हैं इसलिए, ये लोग लगातार मेरे पीछे पड़े हैं, मुझे पूरा विश्वास ही कि एक दिन वो बिलकुल बदल जाएंगे, मैं उने शुब काम अब जानते हैं, ये सिर्फ उनकी राय की बात नहीं है सद्कुरू, मुझे लगता है कि अगर आप अपने मकसद के बीच में हैं, कई बार लोग… मैं बहुत ही निजी वेक्ती हूँ, वा करेंयों, मैं सामाजिक किसलिये हूँ क्योंकि मैं उन लोगों को अपना हिस्सा समझता हूँ, सिर्फ उसी माइने में, वरना मैं किसी भी माइने में सामाजिक नहीं हूँ, तो इसमें थोड़ा क्या कहें हैं, आपकी तरफ से रहे हूँ और कोई आपके पैर पर लटक जाए फिर भी आपको चलना है आप चलते हैं पर उनका वजन कम है तो ठीक है मैं कहता हूँ वो जो भी 25 साल से कह रहे हैं वो एक भी बात साबित करके ये नहीं कह पाए कि ठीक है वास्ता में ऐसा हुआ था लोग कब तक लगातार इस कर रहे हैं उनमें से कई लोग सकारात्मक तरीके से हमें फॉलो करने लगे हैं कई पत्रकार जो संसने की इस पत्रे काओं आदी से जिन्नों ने हमारे बारे में ये सारी निंदा जनेक बातें शुरू की थी आज वो सब यहां भक्त हैं बागी लोग आ जाएंगे आपके विचार से उस व्यक्ति का सफर क्या है जिसके दिल में इतना गुस्सा भरा है देखे कुछ लोग वाकई गुस्से में हैं क्यूंकि क्यूंकि उनके अंदर कड़वा हट है उनके अपने जीवन से हाँ दुनिया में महतवपून होने का भाव ये बात सिर्फ मेरी नहीं है वो खिलारियों पर हमला करते हैं वो अभिनेताओं पर हमला करते हैं वो कलाकारों पर हमला करते हैं कोई भी जो कामयाब है वो उस पर ह पहल हुए हैं, जो वो करते हैं, अब कोई भी जो सफल है, वो उसे नीचा दिखाना चाहते हैं। तो वो मुख्य रूप से, आप देखेंगे किसी और की सफलता से चड़ते हैं, जो उनके अपने जीवन में महत्व की कमी को दिखाता है। पहलू प्रेम में होना है, और हम इस देश में काफी मैं बनाम तू देख रहे हैं, मैं बनाम आप रहे हैं। मेरा मतलब क्या… मुझे बताईए हैं या ना, वो बहुत लविंग होते हैं, तो वो सभी आध्यात्मिक हैं। मुझे नहीं बता। आप हर समय पूछ लाते हैं और आप अध्यात्मिक हैं। प्लीज ऐसा मत कीजे। लेकिन सर, हम इस देश को, हम इस देश को एक जुट कैसे कर सकते हैं। क्योंकि मुझे लगता है कि हमारे देश पर बार बार हमले हुए हैं। और इसे बरबाद किया गया है। इसी बाटों और राजकरू की नीती के कारण। लोगों को ये बात समझ में आ गई कि हम काफी मैं बनाम तुम करते हैं। अगले 20-30 सालों के लिए हम कैसे एक ताके उस पहलू पर काम करें। ताकि कारोबार बना सकें। अभियान चला सकें। मिट्टी बचाएं। पर्यावरन को बचाएं। क्योंकि मुझे लगता है कि इस देश में पैदा होना हमारे लिए एक वरदान है। और हमें किकाई के रूप में इसकी कद्र नहीं कर रहे हैं। और काफी सारा एहंकार है, काफी सारा गुस्सा है, काफी सारी नफरत है। खासकर महाभारी के बाद, यहां आपकी क्या सला है। नहीं, ऐसी कोई चीज नहीं हो रही है। बहुत से हमलों का सामना करना पड़ा है, बहुत बुरी तरह के हमले, हमने उसे बहुत अच्छी तरीके से लिखा नहीं है। जैसे दूसरी संस्कृतियों ने लिखा है, लेकिन हम इससे गुजरे हैं और ऐसी मार जहली है, जो दुनिया की बहुत कम अबादियों ने जहली है। सबसे क्रूर हमलों को हमने जहला है, लेकिन फिर भी हमने अपने अंदर कड़वाहाट नहीं रखी है। हमारी यही चीज संदर है, लोग आये, हमें आधीन बनाया, हमें ऐसा महसूस कराया कि आप जैसे हैं आपको उस बात का भी टाक्स देना पड़ेगा, यह सारी चीज़े हैं, लेकिन हमारे अंदर कड़वाहाट नहीं है, यह एक बड़िया चीज़े हैं, ठीक है, हम कड़व हो चुके हैं, लेकिन हम उसे कर रहे हैं, धीरे धीरे, लेकिन देश के आकार और देश की विविदता को देखते हुए, मेरे ख्याल से, मुझे लगता है हम बड़िया काम कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि फिक्शन, फिल्मे, कहानिया, देश को एक जुट करने का अच् तरीका है, सब कुछ जो हम करें, हमें ये देखना चाहिए कि कैसे लोग अपनी छोटी सीमाओं से परे जा सकें, और देखें कि कम से कम अगर असीम नहीं, तो कम से कम एक बड़ी सीमा हो, जिसमें अधिकतर लोग समा सकें, तो अगर आप इसके लिए कोशिश न करें, तो आप जरूरी है कि एक बहुत बड़ी पहचान हो, जिसके साथ हम आगे बढ़ सकें, ऐसा हो रहा है, बस इतना है कि इसे ठीक से पेश नहीं किया जा रहा है, देखिए महामारी के बाद आपने महामारी का जिकर किया, वो एक बहुत बड़ा आगात था, ठीक है, खासकर हमारे जै जादा है, अधिकांच लोग ये नहीं समझते, मैं बहुत बड़ी तारीफ करता हूँ इस बात की, क्योंकि सबसे निचले स्तर के करमचारी से लेकर मैंने देखा है, पुलिस कॉंस्टिबल से लेकर, ग्रामीन अधिकारी से लेकर, पंचायत नेताओं और राजनेताओं तक और राजी सरकारों और केंदर सरकारों तक, इन दो सालों में उन्होंने जो किया है, मैं बाकि उनके सामने सिर जुकाता हूँ, आप आलोचनाई करते रह सकते हैं कि क्या ठीक नहीं हुआ, लेकिन हमारे जैसे देश में, जहां बुनियादी धाचा इतना कम है, जिस तरह हमन और अन내 लोगों का ख्याल रखा, कुछ चुके हुई हैं, लेकिन इतने कम बुनियादी धाचे वाला, इतना विशाल देश, इतने विशाल बुनियादी धाचे और इतने विशाल फंड वाला अमेरिका, जरा उस देश को देखिए, वो अब भी हिले हुए हैं, अब भी हिल रहे हैं, आप जानते हैं, मैं जानता हूँ आप, तो हम में से हर किसी को बहुत आभारी होना जाहिए, क्योंकि हम नहीं जानते कि किस ने क्या किया, दॉक्टरों, नर्सों से लेकर पुलिस कॉंस्टेबल, हर किसी ने इसे मैनेज करने की कोशिश की है, यह कोई छोटी बात नहीं है, एक दशमलत तीन अरब लोग, यह आदमी एक भाशा बोलता है, वो आदमी दूसरी भाशा बोलता है, दरजनों भाशा हैं, आप हर किसी से ए चाया जाए, कैसे उनसे जिम्मेदारी से बरताव कराया जाए, यहां तक की मास्क, मास्क कैसे पहने, आप जानते हैं, लोग, लोगों की समझदारी का स्थर ये है, लोग जेव में मास्क लेकर चलते हैं, उन्हें लगता है कि यह ड्राइविंग लाइसंस जैसा है, जब मै कह रहा हूँ इस तरह के देश में असरदार तरीके से किसी महमारी को कैसे मैनेज करना और सफलता पुरक उससे बाहर आना एक ऐसी फलती-फुलती अर्थ होस्था होना जैसे अभी हमारी है, छोटी बात नहीं है, तो इसके लिए सिर्फ एक प्रधान मंत्री, एक मुख्य मंत् इसमी तक सभी ने कोशिश की है, हमें लगातार नकारात्मक टिपडियां नहीं करते रहनी चाहिए, देश को सरा हैं, अगर आप प्रशासन को नहीं सरा सकते तो देश को सरा हैं, हम फिर से पहर उपर खड़े हैं हैं यह कोई छोटी बात नहीं है जी हाँ, सर शायद मैं आपसे अंगिनत सवाल और पूछ सकता हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि समय कम है, मुझे आपसे 30,000 किलोमीटर की बाइक राइट के बारे में पूछना है, जो आपका रहे हैं, जो मुझे आकरशक लगती है विम हॉफ नाम के एक शक्स है, उन्हें आइसमान कहा जाता है, वो प्राणायाम और योग के कुछ पहलूँ का इस्तमाल मुख्य रूप से बहुत कम तापमान से निपटने के लिए करते हैं, मुझे लगता है कि दुनिया विम हॉफ और उनकी शमताओं पर ध्यान देती है और अकसर भारत के सभी योगियों की योग शमताओं को अंदेखा कर देती हैं, मैं विम हॉफ को अच्छे से जानता हूँ, मैंने उनसे बात की है, लेकिन मैं ऐसा कोई करतब नहीं करने वाला लेकिन 30,000 किलोमीटर कोई मजाक नहीं है, 100 किलोमीटर में आपकी पीट दुखने लगती है, मैं कलपना नहीं कर सकता कि बाइक पर 30,000 किलोमीटर कैसा होगा शायद ये योगियों जैसी पीट के लिए एक अच्छा विग्यापन होगा आपके सामने इस सफर के संदर्भ में दर्द पर आपकी राय क्या है और आम तोर पर एक कॉंसेप्ट के तौर पर दर्द के ऊपर दर्द कोई concept नहीं है अगर आप नहीं जानते कि ये concept नहीं है तो मैं आपको थोड़ा दर्द दे सकता हूँ आप जान जाएंगे कि ये concept नहीं है ये एक जीवन थकीकत है जब ये आपको होता है क्या दर्द को मन से नियंतरन किया जा सकता है देखे, दर्द शरीर में होता है देखे, मान लीजे ये पानी 9 से 10 इंच गहरा है, ठीक है? 9-10 इंच गहरा होगा लेकिन आप पेड़ के उपर से छलांग लगाना चाहते हैं अगर कोई दर्द न होता, तो आप ऐसा कर लेते अगर इससे आपका सिर फूट जाता, फिर भी, और कोई दर्द नहीं होता, तो धिर सारे लोग ऐसा करते अभी एक मातर चीज, जो कम से कम आपको जीवित रहने के अर्थ में आपको समझदारी से बरताव करवाती है, वो दर्द है दर्द के बिना अधिकतर लोग ये भी नहीं जान पाएंगे कि जीवित कैसे रहना है, तो दर्द बहुत अच्छी चीज है, ये आपको मैनेज करता है भावनात्मक दर्द भी? वो आप पैदा करते हैं, क्योंकि आप ट्राजिक हीरो बनना चाहते हैं देखिए, सिर्फ शारिरिक दर्द अस्तित्व के रूप में सच है जो दर्द आपके मन और आपकी भावनाओं में हैं, वो आप पैदा करते हैं आप खुद को दुख देना पसंद करते हैं, क्यों? क्योंकि आप एक व्यर्थ जीवन हैं आपको गहन महसूस करने का कोई दूसरा तरीका नहीं आता है दर्द आपको गहन महसूस कराता है आप मुंबई से हैं, सिनमा की दुनिया से, मैं कहा रहा हूँ दर्द के बिना कोई गहराई नहीं है, ना? कोई कलाकारी नहीं देखिए लोगों को लगता है कि वो गहन है क्योंकि वो दर्द में है नहीं, आप दर्द को गहराई समझने की गलती कर रहे है यह बहुत बड़ी गलती है अगर यह भारी मात्रा में आए तो आप जान जाएंगे कि यह क्या है, ठीक है यह आपको बर्बाद कर देगा यह जीवन के टुकले टुकले कर देगा दर्द, हाया ना मनुश्य बर्बाद हुए हैं जरूरी नहीं कि किसी तलवार या बंदूक से वो बस अपनी ही भावनाओं और विचारों के कारण खुद को टुकले टुकले कर लेते हैं जादा लोग किसी की तलवार या बंदूक की बजाएं खुद ही खुद को नश्ट कर रहे हैं अपने ही मन की तेजधार का इस्तिमाल करते हुए है की नहीं तो ऐसा क्यूं है क्यूंकि आपने कुछ बुन्यादी चीज़ों को गलत समझ लिया है आप नहीं जानती कि क्या असली है और क्या नहीं क्या अस्तित्व की दृष्टी से सच है क्या शारिरिक तोर पर सच है क्या मन वज्ञानिक रूप से सच है आपने इसे खो दिया है आपने इसकी सीमाय खो दी है अगर आप इसे खो देंगे तो आप जो भी करें उससे दर्द होगा मुझे एक चीज बताई है जिससे लोग दुखी नहीं है एक चीज बताई है देखिए अगर वो गरीब है तो वो अपनी गरीबी से दुखी है अगर आप उन्हें अमीर बना दें तो वो टैक्स से दुखी हो जाते है अगर वो पढ़े लिखे नहीं है तो वो उससे दुखी है उन्हें स्कूल में डालो वो उससे दुखी हो जाते है शादी नहीं हुई है उससे दुखी है शादी करा दो बात ही मत कीज़े बच्चे नहीं है वो उससे दुखी है बच्चे दे दो रोज का दुख हाँ तो ऐसे लगता है जैसे आप जीवन के हर पहलू से दुखी है तो हम आपको मृत्यु दे देते हैं ओ वो उससे भी दुखी है तो दुख जीवन के हालातों के कारण नहीं है दुख इसलिए है क्योंकि आप नहीं जानते कि खुद को manage कैसे करना है आप नहीं जानते कि अपने मन, अपनी भावना, अपनी उर्जा, अपने जीवन को कैसे manage करें आप नहीं जानते कि manage कैसे करना है तो सब कुछ दुख बन जाता है शारेरिक दर्द एक अलग चीज है शारेरिक दर्द किसी संपर्क या बीमारी जोट या किसी चीज के कारण होता है उसमें बेशक हमें देखना चाहिए कि अपने जीवन में उसे कम से कम कैसे रखें मच्छर आपको काटता है, ठीक है लेकिन आपको भालू से कटवाने की ज़रूरत नहीं है आपको उससे बचना चाहिए आप बाइक की सवारी के दर्द को क्यों जहिल रहे हैं? ऐसा आपका मानना है कि ये दर्दनाख है ये ये रिस्की है दर्दनाख नहीं, रिस्की एक चीज़ ये कि मैं सर्दियों में बाइक चला रहा हूं योरप की सर्दी, उत्री उत्री योरप की सर्दी जहां बर्वबारी हो रही है शायद सडकें बरफीली है बरफीली सडक पर दुपहिया चलाना कोई या मसाग नहीं है ये रिस्की है फिर मैं आरब आ रहा हूँ जहां तापमान 38 से 40 डिगरी के बीच में है मैं वहां बर्फ की तरह बिगल सकता हूँ फिर मैं भारतिय मौनसून के चरम पर भारत आ रहा हूँ क्यूं? मेरे जैसा कोई आदमी क्यूं? मैं अच्छा जीवन जी सकता हूँ क्यूंकि मैं जहां भी जाओं लोग मेरा ख्याल रखेंगे दुनिया का कोई भी हिस्सा हो सबसे रोमान्चक जगा जो आपके दिमाग में आती है अगर मैं कहूं कि मैं एल्प्स माउंटेन में रहना चाहता हूँ लोग मेरे लिए वहां घर बना देंगे मेरी जेब में एक डॉलर भी होना ज़रूरी नहीं है अगर मैं कहूं कि मैं हिमाले में रहना चाहता हूँ तो कोई मेरे लिए एक बढ़िया सी जगा बना देगा अगर मैं कहूं कि मैं समुद्र में रहना चाहता हूँ कोई मेरे लिए एक बड़ा सा यॉर्ट खरीद देगा। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बहुत अच्छी तरीके से आराम से जी सकता हूँ, मैं ये क्यूं कर रहा हूँ? क्यूंकि मैं चाहता हूँ कि आप सभी युवा लोग ये समझें, अगर हम ये अभी नहीं करेंगे, तो हमें बहुत पच्छतावा होगा, और आपका ये जेनरेशन जी लेबल कम से कम आधी आभादी के लिए सच हो सकता है, अगर पूरी आभादी के लिए नहीं, तो आधी आभादी के लिए सच हो सकता है, आप मुझे जहां भी रख दें, क्योंकि मैं कभी आराम के पीछे नहीं गया, मैं जंगलों में सोया हूँ, मैं पेड़ों पर सोया हूँ, मुझे सिर से पाउं तक कीड़ा मुकॉणों ने काटा है, आप जानते हैं, मैं जंगल में रहने के दो-तीन सब्ता बाद वापस आता, तो लोग मुझे पैचान नहीं पाते थे, सिर से पैर तक कीड़ों के काटने के वज़े से, आप मुझे पैचान नहीं सकते, मेरा चेहरा ऐसा हो जाता था, पर मुझे दुख नहीं हुआ, तो मैंने कभी आराम नहीं चाहा, इसलिए मैं कभी दुखी नहीं हुआ, लेकिन मैंने एक बहुत ही दिल्चस्प और तीवर जीवन जिया है, और जीवन का मेरा नुभव ऐसा है, कि मैं ब्रम्हांड की किसी भी चीज़ के साथ, इसकी अदला बदली नहीं करूँगा, आप मुझे कुछ भी दे दें, आप मुझे सोने का पहाड भी दे दें, मैं उससे भी नहीं बदलूँगा, हाली मैं मैं अमेरिका में लॉस एंजल्स में था, एक शक्स आया और मुझे से मिलने की इचा ज़ता ही, उसके पास कुछ दिखाने के लिए एक प्रेजेंटेशन थी, मैंने का एक इस बारे में हो बोला, हमारी ओनलाइन प्रापरटीस के बारे में कुछ प्रेजेंटेशन करना चाता है, मैंने का ठीक है, मुझे दिखाई यह क्या है, फिर वो प्रेजेंटेशन के साथ हाया और दिखाया वो सब चीजें जो यूट्यूब पर हैं, इन सारी चीजों, चैनलों, प्लैटफॉर्म पर वो सब जो हैं, सारा हिसाब किताब उसने दिखाया, सद्गुरू, अगर आप इजाज़त दें, तो मैं इस सारी सामगरी पैकेज कर सकता हूँ, और आज की, आज इसकी कीमत लगभग 2.7 अरब डॉलर है, मैं इसके लिए आपका पैकेज बना सकता हूँ, और आपको कुछ अगले सालों में इतने पैसे दिला सकता हूँ, मैंने का, मैं 2.7 अरब डॉलर का क्या करूँगा, मुझे 8 अरब लोग दिला दीजिये, मैं वही ढूंड रहा हूँ, अभी, मिट्टी बचाओ अभियान के लिए, मुझे 3.5 अरब लोग दिला दीजिये, काम हो जाएगा, वो कीजिएगा, अगर आप मुझे 25 लाख अर्थ बड़ीज दिला दें, तो मैं आपको राइड पे ले जाओंगा, मोटर साइकल पर, आपकी पीट नहीं दुखेगी, मेरा विश्वास कीजिए, सद्गुरू, धन्यवाद, शायद सिर्फ एक आखरी स्वार्थी सवाल, क्योंकि मुझे हर समय ये मौका नहीं मिलता, क्या आपके पास कोई सला है, मेरे लिए या इस शो के जर्ये हम जो करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए मैं जानता हूँ कि इन सवालों से आपको एक तरह से इसका सार मिल गया होगा, लेकिन मेरी टीम और मेरे लिए कोई आखरी सला, देखे, हर पिढ़ी को उन चीजों के लिए याद किया जाता है, जो वो करते हैं, देखे अभी, 15,000 साल बाद, हम अब भी आदियोगी की बात कर रहे हैं, क्यों? आपको लगता है, क्योंकि वो लंबे और खुबसरोथ है या ऐसा कुछ? नहीं, हम उनके बारे में इसलिए बात कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जो हमें आउपहार दिये, वो अब भी हमारे लिए प्रासंगिक हैं न, आप किसी इनसान को इतिहास के जरीए याद करते हैं क्योंकि उसने कुछ भयाना किया हो, फिर आप उसे गलब तरीके से याद करते हैं, या उन्होंने कुछ ऐसा किया हो, जो हमारे जीवन के लिए अब भी फायदेमंद है, एक प तो दिशान्द्रा साल में हमें एक ऐसी पीढ़ी के रूप में याद किया जाएगा जिसने दुनियां को बदल दिया। वो नीचे की और एक विनाशकारी जगा पर जा रही थी और हमने उसकी दिशा बदल दी। हमें उसके लिए याद किया जाएगा। आपको मुझे याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे परवार नहीं है, आप मुझे याद करें या ना करें। लोग मुझे से पूछते हैं, सद्गुरू, आपके बाद आप कैसे चाहते हैं कि लोग आपको याद करें। मैंने कहा अगर वो सिर्f मेरे बारे में सोचते हैं तो जाहिर है कि वो बुरा जीवन जी रहे हैं। ठीक है? अगर वो मेरे मरते ही मुझे भूल जाते हैं इसका मतलब है कि मेरा काम सफल रहा है। वो अच्छा कर रहे हैं वो बढ़िया जी रहे है आपको हमेशा लगता है कि लोग कृतगनिता के कारण भूलते हैं, नहीं, वो खुशी है जो लोगों को भूला देती है, पता है, जैसे एक बहुत ही बुद्धिमान महिला ने कहा है, वो उसकी दो जुड़वा बेटियां थी, उसने उनकी शादी कर दी, वो अलग-अलग दिशाओं में अपने हनिमून के ले गई, एक लड़की जो बहुत प्यारी, अच्छी लड़की थी, उसने कभी संदेश नहीं भेजा, कभी चिठी नहीं भेजी, कुछ नहीं, दो मैने हो गया, उसने कोई संदेश नहीं भेजा, दूसरी लड़की, हर दूसरे दिन वो संदेश भेजती थी, मा को फोन कर के बात करना चाहती थी, तो किसी ने आकर पूछा आपकी लड़कियां कैसी है, उसने कहा, संदेश न भीजने वारी लड़की के बारे में कहा, एक वाकई ठीक है, दूसरी लगता है, उसके पती के साथ कुछ परिशानी है, ठीक है, जो खुश है वो पलटता नहीं है, जो वा कारण के लिए इस देश में आज भी हम हमेशा आजादी की लड़ाई की बात करते हैं, ठीक है, वो पीड़ी इस देश के लिए लड़ी, शायद अगर आप महां होते तो आप भी लड़े होते, ये एक अलग बात है, लेकिन आप वह नहीं थे, कोई लड़ा, हम हमेशा उन् हाँ या न, इसी तरह अभी सारे तध्या भी सामने नहीं आये हैं, हम कई रूपों में इसे सामने लाएंगे, कितने रूपों में हम आपदा की कगार पर हैं, पर हमारे पास उससे पलटने का मौका है, आपको जाकर मिट्टी को ठीक करने की जरूरत नहीं है, आपको बस आवाज उंची और स्पष्ट करनी है कि पर्याप्त लोग, पर्याप्त लोग मतलब दुनिया के 60 प्रतिशत मददाता वर्ग को आवाज उठानी चाहिए, 3.5 अरब लोगों को 100 दिन तक मिट्टी की बात करनी चाहिए, 21 मार्ज से 100 दिनों तक, ऐसा कीजिएगा, मैं ये पक्का करूँगा कि दुनिया की हर सरकार, मिट्टी से जुड़ी नीतियों को अपनी नीती विवस्था में शामिल करे, मैं ये करूँगा, क्योंकि मेरे पास इसकी पूरी विवस्था है, UN एजिंसियां हमारे साथ में हैं, मैं आईवरी कोस्ट में 170 देशों को संबोधित करते हुए कॉप 15 में बोलने वाला हूँ, हम ये करेंगे, लेकिन लोगों को साथ होना चाहिए, अगर लोग परवाह नहीं करते, तो सरकार कुछ क्यों करेंगी, क्योंकि सरकार सिर्फ लोगों के जनादेश को असर में लाने के लिए हैं, है न, अगर लोगों का जनादेश इन चीजों के बारे में नहीं है, तो वो इस असर में क्यों लाएंगे, ये जिम्मेदारी आपकी है, अपना वाइफाई और थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल कीजेगा, उससे मदद मिलती है, धन्यवाद सद्कुरू, नमस्कारम, आपको प्रडाम करता हूँ, और एक बार फिर ये अफस्वर देने के लिए धन्यवाद, धन्यवाद, झाल झाल झाल